चलिए बच्चों, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 12 बी। फर्स्ट क्वेश्चन है, the perimeter of one face of a cube is 20 centimetre, find volume of a cube. चलिए जी, सोल्यूशन लिख लेते हैं। क्या दिया हुआ है इसमें? सबसे पहली बात इसमें चल रही है वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब। तो वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, पहले मैं वो लिख देता हूँ। वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब कितना होता है बच्चों? वो होता है हमारा ए की पावर थ्री, मतलब साइड की, साइड की पावर थ्री। देखो ये हमारा क्यूब होता है बच्चों, जिसके अंदर स्क्वायर होते हैं। ये हमारा क्यूब हो गया, ठीक है। अब आप मान लो आपने यहाँ पे मान लो कुछ रखा, मान लो आपने वॉल्यूम निकालना है ना, तो मान, मान लो यहाँ पे आपने कुछ रखा, राइट। मान लो यहाँ पे आपने मिल्क रखा, तो मिल्क रखा तो इसका एरिया कितना होगा, ए मल्टीप्लाई ए, ठीक है। अब मिल्क और मिल्क डालोगे तो इसी शेप में मिल्क ऊपर आएगा, फिर और मिल्क डालो ऊपर आएगा, और मिल्क डालो ऊपर आएगा। इमेजिन करो, इमेजिन करो आप कि जैसे आपके पास स्क्वायर कोई बॉक्स है ऊपर से खुला हुआ, आप उसमें मिल्क डाल रहे हो, ठीक है। तो मिल्क डालोगे तो मिल्क किसकी शेप ले लेगा, स्क्वायर की शेप ले लेगा। और डालोगे और ऊपर आएगा, स्क्वायर की शेप में ही ऊपर आता जाएगा। ऐसे ऐसे करते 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 ऐसे करते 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 यहाँ तक पहुँच जाएगा मिल्क, ठीक है। ऊपर पूरा ऐसे, फिर मिल्क ऐसे पूरा ऊपर यहाँ तक पहुँच जाएगा, पहुँच जाएगा ना यहाँ तक, ऊपर तक पहुँच जाएगा। तो इसका एरिया कितना है, ए मल्टीप्लाई ए, मतलब क्योंकि स्क्वायर है नीचे वाला, ये जो है स्क्वायर है, इसका एरिया कितना है, स्क्वायर है। तो ऐसे ऐसे करते करते ऐसे करते करते मिल्क ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है। और ये क्या है, ये भी स्क्वायर में क्या होता है, ये भी ए होता है, तो ये भी हमारा ऐसे मान लो ए हो गया, मतलब हाइट हो गई बेसिकली हाइट, तो हाइट भी इसकी ए है, ठीक है। तो देखो इसका एरिया कितना था, ए मल्टीप्लाई ए, और ऐसे हाइट में ऊपर जा रहा है तो ए मल्टीप्लाई ए ए, तो ये हमारा हो गया ए क्यूब, ठीक है। अब जैसे मान लो आप क्यूबॉइड की बात करोगे, क्यूबॉइड की है ना, ये लो क्यूबॉइड की बात कर लो वॉल्यूम के केस में, तो आपने क्यूबॉइड शेप में कुछ डाला है, तो अब जब आपने यहाँ पे कुछ डाला तो यहाँ पे मिल्क किसकी शेप लेगा, एल इंटू बी, मतलब रेक्टेंगल ही शेप लेगा। रेक्टेंगल का यहाँ पे एरिया कितना है, एल इंटू बी। ऐसे करते करते ऊपर जा रहा है। और ये क्या है बेटा, ये, ये हाइट है, ये हाइट है ना, ये, ये हाइट है, सारे खड़े हुए डंडे, ये हाइट है। तो ऐसे करते करते ऊपर जाएगा ना, रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर शेप में ऊपर जाएगा, तो मल्टीप्लाई हाइट, तो ये हो गया हमारा L into B into H, ये हमारा हो गया volume of cuboid. Volume of cube में क्या हो जाएगा, तीन ए, क्योंकि यहाँ पे हाइट भी ए ही होती है, क्योंकि सारी साइड्स बराबर है, ठीक है। बस इतना सिंपल फॉर्मूला है इसका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अब जल्दी से इसको हम सॉल्व करते हैं। पेरीमीटर दिया हुआ है हमें वन फेस ऑफ क्यूब का इतना ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो पहले लिख देते हैं पेरीमीटर, ठीक है। Perimeter of one face of a cube कितना है बच्चों, ट्वेंटी सेंटीमीटर है पेरीमीटर, ठीक है। तो perimeter of one face of a cube मतलब कि स्क्वायर का पेरीमीटर, तो कितना हो जाएगा पेरीमीटर का, स्क्वायर के पेरीमीटर का फॉर्मूला कितना होता है, फोर ए, तो फोर ए कितना हो गया मेरा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये देखो ये स्क्वायर है, ठीक है, <clears throat> मान लो ये ए है, ये ए है, ये ए है, तो पेरीमीटर कितना होता है, सबको प्लस कर दो, A plus A plus A plus A कितना हो गया, फोर ए। तो उसका पैरामीटर कितना हो गया, फोर ए हो गया। तो फोर ए किसके बराबर है, ट्वेंटी सेंटीमीटर के बराबर है। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं ए निकाल लूँगा, तो ए कितना आ गया, ट्वेंटी अपॉन में फोर सेंटीमीटर, डिवाइड कर दिया, फोर फाइव जा, ए आ गया हमारा फाइव सेंटीमीटर। तो डाल देंगे वॉल्यूम में, वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब हमें निकालना है, तो डाल देंगे हम A cube equals to five multiply five multiply five, एक ही बात है, है ना, five five twenty five, one twenty five. और ये कितने सेंटीमीटर में बात चल रही थी, तो सेंटीमीटर, क्योंकि वॉल्यूम में बात चल रही थी तो क्यूब, है ना, क्योंकि इसमें तीन होते हैं। देखो ये है ना तीन, तीन बार आपने centimetre multiply centimetre multiply centimetre, तो वॉल्यूम किसी का भी हो हमेशा क्यूब में आएगा, स्क्वायर किसी और वो एरिया किसी का भी हो हमेशा स्क्वायर में आएगा, ठीक है। तो मेरा क्वेश्चन नंबर वन हो गया कंप्लीट। चलो इसको रब करते हैं। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर टू देखिए, आप मैच बॉक्स मेजर्स, ये हमें डायमेंशंस दी हुई है मैच बॉक्स की, what will be the volume of a packet containing twelve dozen such boxes, ठीक है। सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन, ठीक है। तो हमें बात देखो ये जो है ना डायमेंशंस ये क्यूबॉइड की हैं, क्योंकि अगर क्यूब की होती तो सेम होती है, जब भी आपको डिफरेंट दिखें तो आप समझ जाना क्यूबॉइड की हैं, ठीक है। तो पहले आपको क्या निकालना है, पहले हम निकालेंगे वॉल्यूम ऑफ वन बॉक्स, हम बोलेंगे वॉल्यूम ऑफ अ बॉक्स। पहले एक बॉक्स की वॉल्यूम निकालते हैं, ब्रैकेट में डाल देना क्यूबॉइड, क्योंकि हमारा क्यूबॉइड जैसा है। क्या फॉर्मूला होता है इसका, L into B into H, तो ये एल मानेंगे, इसको बी मानेंगे, इसको एच मानेंगे, ठीक है। So four centimetre multiply two point five centimetre multiply one point five centimetre, सबको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आएगा फिफ्टीन, और सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का क्यूब, वॉल्यूम हमेशा क्यूब में आता है किसी का भी हो, ठीक है। ये हो गया। अब ट्वेल्व डजन बॉक्स का मतलब अब ऐसे बारह डजन बॉक्स है, तो पहले हम करते हैं वन डजन में कितने बॉक्स होंगे, बारह बॉक्स। वन डजन में बारह होते हैं भाई, बारह बॉक्सेस, ठीक है। सो बारह डजन में कितने हो जाएंगे बच्चों, बारह डजन में हो जाएंगे बारह इंटू बारह बॉक्सेस, मतलब वन फोर फोर बॉक्सेस। तो हम वन फोर फोर का निकाल लेते हैं, hence volume of one four four boxes कितना हो जाएगा बच्चों, एक का इतना है तो वन फोर फोर का कितना हो जाएगा, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, सेंटीमीटर का क्यूब आ जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं इसमें, one four four multiply one five, two one six zero, तो आ गया हमारा टू वन सिक्स जीरो सेंटीमीटर का क्यूब, ठीक है। तो हमारा कितना हो गया वॉल्यूम ऑफ, यहाँ पे एन में लिख दो ट्वेल्व डजन बॉक्सेस, ठीक है। चलिए ये हमारा सॉल्व हो गया। चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, a cuboidal tank is eight metre long, six metre wide, two point five metre deep है, how many litres of water can it hold, ठीक है। चलिए सोल्यूशन लिखते हैं पहले।
देखो बच्चों, जब कभी भी क्वेश्चन बोलेगा वॉल्यूम निकालो तो आप वॉल्यूम निकाल दोगे। जब कभी भी क्वेश्चन में इस टाइप से बोलेगा how many litres of water it can hold, मतलब बेसिकली कैपेसिटी की बात चल रही है कि वहाँ पे वो जो हमारा एक क्यूबॉइडल टैंक है वो कितना अपने अंदर आ, पानी ले सकता है, तो उसकी उसकी कैपेसिटी कितनी है, राइट। तो उसकी कैपेसिटी कितनी है, तो जब कभी भी किसी की कैपेसिटी की बात चलेगी तो भी आपको वॉल्यूम ही निकालना है, ठीक है। कोई बॉक्स है उसके अंदर आपको आम डाल, उसके अंदर आपको उस बॉक्स को पूरा फुल करना है फॉर एग्जांपल कुछ डाल के, तो वहाँ पे आप वॉल्यूम ही निकालेंगे, ठीक है। तो इसमें हम समझ गए, इसमें हमें वॉल्यूम निकालना है। तो पहले वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाते हैं, बाद में देखते हैं जो मैं ये दिया हुआ ये क्या है बताऊंगा आपको। पहले आप बोलिए वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाइए आप। So volume of cuboidal tank, ठीक है, क्या हो जाएगा, L into B into H, ठीक है। तो एल हमारा कितना है, एट मीटर है, बी हमारा कितना है, सिक्स मीटर है, और हमारा एच कितना है, टू पॉइंट फाइव मीटर है। इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, एट सिक्स कितना होता है, फोर्टी एट होता है, एट सिक्स फोर्टी एट। अब फोर्टी एट को हमने मल्टीप्लाई कर दिया टू पॉइंट फाइव से, ठीक है, वन ट्वेंटी आ जाएगा हमारा, कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी मीटर क्यूब, ये आ गया। अब देखिए इसने बोला था वन मीटर क्यूब क्वेश्चन में इसने दिया हुआ है, ये याद भी कर लो, ज़रूरी नहीं कि आपको देगा ये। वन मीटर क्यूब हमारा किसके बराबर होता है, वन मीटर क्यूब हमारा होता है थाउजेंड लीटर्स के बराबर होता है, ठीक है। वन मीटर क्यूब हमारा थाउजेंड लीटर्स के बराबर होता है। तो हमारा वन ट्वेंटी मीटर क्यूब किसके बराबर होगा, one twenty metre cube, sorry ये हटा दीजिए यहाँ से, अब वन ट्वेंटी मल्टीप्लाई थाउजेंड लीटर्स, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, वन टू एक दो तीन चार, एक दो तीन चार लीटर्स, ठीक है। इसका मतलब कितना सिंपल है, जब कभी भी आपको वन मीटर क्यूब को चेंज करना होगा लीटर्स में, आप उसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस याद रख लो। जब कभी भी आपका वॉल्यूम आ जाएगा, वॉल्यूम को याद रखो सिंपल इस टाइप से, मीटर वाले वॉल्यूम को, मीटर वाले वॉल्यूम को सेंटीमीटर वाले वॉल्यूम को नहीं, अगर आपको सेंटीमीटर दिया तो पहले आप उसको मीटर में चेंज कर लेना, फिर मीटर वाले वॉल्यूम को आप इसमें चेंज कर लेना डायरेक्ट, ठीक है। तो जब कभी भी आपका वॉल्यूम आंसर आएगा मीटर में, किसमें, मीटर क्यूब में, वॉल्यूम तो मीटर, वॉल्यूम तो क्यूब में ही आता है, तो मीटर क्यूब में जब भी आपका आंसर आएगा आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे लीटर बन जाएगा, ठीक है। इस वाले को आप याद कर लेना, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए।